Hi friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाने वाले हैं चावल के आटे से ऐसी डिश जो कि विद इन फिफ्टीन मिनट्स बिल्कुल तैयार हो जाएँगी और टेस्ट के बारे में तो क्या ही कहना। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं आज की recipe. तो सबसे पहले एक नॉन स्टिक के बर्तन में मैंने डाल दिया है पानी, कम से कम ये डेढ़ कटोरी पानी है। और इसी में हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि आटा डालने वाले हैं इसमें, तो थोड़ा सा टेस्ट अकॉर्डिंग ये नमक डालेंगे। और इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और बॉईल आने देंगे। और अच्छे से एक बॉईल आ जाए तो उसमें हम डाल देंगे आटा। ये चावल का आटा है, तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चावल का आटा लिया है, लगभग डेढ़ कटोरी पानी में एक कटोरी चावल का आटा। और अच्छे से इसे मिक्स करते जाएँगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके लिए आप जो भी बर्तन ले वो याद रखिए कि थोड़ा सा मोटे तले का हो, ताकि जो आटा है नीचे से मतलब जलना नहीं चाहिए। और इसे कंटिन्यू हमें चलाना है, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इस वक्त गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखनी है, नहीं तो जो आटा है वो जलना चालू हो जाएगा। तो अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो इसे हम अभी ढक के थोड़ी देर पकने देंगे। और अभी आटा अच्छे से पक चुका है और इसे हम एक बार मिक्स करके अच्छे से इसके छोटे-छोटे गोले बना लेंगे, क्योंकि हमें ये अभी फिर से स्टीम भी करना है। इसके जो बॉल्स है वो छोटे-छोटे करेंगे तो स्टीम भी काफ़ी जल्दी और अच्छे से हो जाएँगे ये। तो अभी नीचे बर्तन में मैंने पानी रख दिया और ऊपर से पतीला रख दिया है, छन्नी पे हमने रखे हैं ये स्टीम करने के लिए। और जब तक कि वो स्टीम होते हैं तो यहाँ पे मैंने रख दिया है एक फिर से वही नॉन स्टिक पैन और उसमें डाल दी है थोड़ी सी सरसों तेल में, थोड़ा सा जीरा और इसमें हम डाल देंगे अभी हरी मिर्च और करी पत्ता। आप चाहे तो इसमें चिली फ्लेक्स का भी यूज़ करते, कर सकते हैं, उसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और इसमें ज़्यादा कुछ तामझाम नहीं लगता है, बस इतना ही। और इसमें डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। इस बात का याद रखें कि जो बॉल्स हमने बनाए थे, आटा जब हमने पकाया उसमें भी नमक है, तो नमक थोड़ा संभल के ही डालिएगा। और अभी जो बॉल्स है बिल्कुल पक के तैयार हो चुके हैं, सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं और बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो गए हैं। तो अभी इसमें हम पूरे के पूरे डाल देंगे और इसे अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है जा ताकि वो जो तेल वगैरह है अच्छे से कोटिंग हो जाए। और इसे फिर से ढक के हम पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे।
और अभी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल तैयार है और ऊपर से मैंने डाल दिया इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और खाने में भी बहुत ही बढ़िया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आज की मेरी ये आपको recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।